चलिए अब देखते हैं कि हम इस टॉपिक में क्या-क्या सीखेंगे। हम सीखेंगे A P का nवाँ पद, A P का व्यापक पद, A P के अंतिम पद से nवाँ पद। मान लीजिए कि 4, 7, 10, 13 एक A P है जिसमें 30 पद हैं। A P का 19वां और 24वां पद ज्ञात कीजिए। चलिए अब इसका हल देखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, जब हम पहले पद में 3 जोड़ेंगे तो हमें दूसरा पद मिलेगा और दूसरे पद में हम 3 जोड़ेंगे तो तीसरा, और इसी प्रकार यह 30वें पद तक चलेगा। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ प्रथम पद ए वन चार है और सर्वांतर डी तीन है। तो दूसरा पद ए टू चार प्लस तीन, जिसे हम लिख सकते हैं चार प्लस ब्रैकेट में दो माइनस वन इंटू थ्री। तीसरा पद भी हम इसी प्रकार निकालेंगे और चौथा पद भी और ए एन भी इसी प्रकार निकालेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये एन माइनस वन बार आया है, अर्थात ए एन चार plus n minus one into three, जिसे हम लिख सकते हैं ए एन बराबर A one plus n minus one into D, जहाँ ए एन nवाँ पद है, ए वन प्रथम पद है और एन माइनस वन पदों की संख्या है और डी सर्वांतर है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। अतः इस सूत्र से हम 19वां पद निकाल सकते हैं जो हमें 58 मिलेगा और 24वां पद 73 मिलेगा। अतः उपरोक्त सूत्र में प्रथम पद, सर्वांतर और n जो कि पदों की संख्या है का मान प्रतिस्थापित करके हम A P के किसी भी पद को ज्ञात कर सकते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। प्रथम पद a और सर्वांतर d वाली एक A P का nवाँ पद ए एन बराबर A one plus n minus one D द्वारा प्राप्त होता है। ए एन को A P का व्यापक पद भी कहते हैं। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। यदि किसी A P में m पद है तो ए एम इसके अंतिम पद को निरूपित करता है, जिसे कभी-कभी L द्वारा भी व्यक्त किया जाता है। ध्यान रखें कि प्रथम पद ए वन को ए द्वारा भी निरूपित किया जाता है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। अब इस उदाहरण को खुद से हल करने का प्रयास करें। हल कुछ इस प्रकार होगा।
अतः दी हुई A P का दसवां पद सैंतालीस है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। चलिए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। वह A P निर्धारित कीजिए जिसका तीसरा पद पाँच और सातवां पद नौ है। वीडियो को रोकें और इस प्रश्न को खुद से हल करने का प्रयास करें। हल कुछ इस प्रकार होगा। हमें प्राप्त है ए एन बराबर A plus N minus one into D, जिससे हम ए थ्री निकाल सकते हैं और इसको पहला समीकरण मानेंगे और ए सेवन निकालेंगे जिसे हम दूसरा समीकरण मानेंगे। दोनों समीकरणों के युग्म को हल करने पर हमें प्राप्त होता है ए प्लस टू डी बराबर पाँच और ए प्लस सिक्स डी बराबर नौ। इसे हल करने पर हमें प्राप्त होगा माइनस फोर डी बराबर माइनस चार, जिससे हमें डी प्राप्त होगा एक। डी के इस मान को समीकरण एक में रखने पर हमें प्राप्त होता है ए तीन। अतः वांछित A P कुछ इस प्रकार होगा। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। चलिए अब दूसरा प्रश्न देखते हैं। क्या संख्याओं की सूची पाँच, ग्यारह, सत्रह, तेईस का कोई पद तीन सौ एक है? क्यों? वीडियो को रोकें और इसे खुद से हल करने का प्रयास करें। हल कुछ इस प्रकार है। जैसे कि हमने यहाँ देखा कि n एक धनात्मक पूर्णांक होना चाहिए क्योंकि पदों की संख्या भिन्न नहीं हो सकती है। अतः हम कह सकते हैं तीन सौ एक संख्याओं की दी हुई सूची का पद नहीं है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। सबसे पहला नोट, अंतिम पद से nवाँ पद मान लीजिए कि कुछ इस प्रकार है। यदि हम A P को विपरीत ओर से देखें तो कुछ इस प्रकार दिखेगा। A n comma A n minus one comma A n minus two से लेकर ए वन तक। जब हम ए एन को ए एन माइनस वन में से घटाएंगे तो हमें माइनस डी मिलेगा, अर्थात अंतिम पद से पहला पद टी वन एल है।
अंतिम पद से दूसरा पद T two L minus D है और अंतिम पद से तीसरा पद L माइनस टू डी है और अंतिम पद से चौथा पद L माइनस थ्री डी है। अतः अंतिम पद से nवाँ पद टी एन बराबर L माइनस ब्रैकेट में N minus one into D होगा। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। मान लीजिए कि एक पद A P में n पद है तो अंतिम पद से दूसरा पद बराबर होगा प्रारंभ से n माइनस वनवें पद का। अंतिम पद से तीसरा पद बराबर होगा प्रारंभ से n माइनस टूवें पद का। अतः अंतिम पद से पीवा पद बराबर होगा प्रारंभ से n माइनस पी प्लस वनवें पद का। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। चलिए इस पर एक प्रश्न करें। दिए गए A.P का अंतिम पद से प्रथम पद की ओर ग्यारहवां पद ज्ञात कीजिए। वीडियो को रोकें और इसे खुद से हल करने का प्रयास करें। चलिए अब इसका हल देखते हैं। पहली विधि, यहाँ हमें ए दस दिया गया है, डी हम निकाल सकते हैं और एल माइनस सिक्सटी टू दिया गया है। जहाँ एल बराबर है a plus n minus one into D के। अंतिम पद से ग्यारहवां पद ज्ञात करने के लिए हम A P के पदों की संख्या ज्ञात करेंगे। इसलिए माइनस सिक्सटी टू इसलिए माइनस सिक्सटी टू बराबर होगा माइनस दस plus n minus one into minus three. इसको हल करने पर हमें एन पच्चीस मिलेगा। अतः दिए गए A P में पच्चीस पद है। अंतिम पद से ग्यारहवां पद बराबर है प्रारंभ से पच्चीस माइनस ग्यारह प्लस वनवे पद का। चूँकि अंतिम पद से पीवा पद बराबर है प्रारंभ से n माइनस पी प्लस वनवे पद का, अतः अंतिम पद से ग्यारहवां पद बराबर होगा प्रारंभ से पंद्रहवें पद का, अर्थात टी इलेवन बराबर होगा ए पंद्रह के। अतः टी इलेवन बराबर होगा ए पंद्रह के, जिससे हमें मिलेगा दस प्लस पंद्रह minus one into minus three, जिसे हल करने पर हमें माइनस बत्तीस मिलेगा। अर्थात अंतिम पद से ग्यारहवां पद माइनस बत्तीस है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। चलिए अब इसी प्रश्न को दूसरी विधि से हल करें। हमें A P यह दिया गया है, जहां डी माइनस तीन है, तो पदों को विपरीत क्रम में लिखने पर प्राप्त A P होगा minus sixty two minus sixty two minus bracket में माइनस थ्री और इसी प्रकार आगे की प्रणाली आगे बढ़ेगी। चूँकि ए माइनस सिक्सटी टू है और डी तीन है, इसलिए अब ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। जब हमें ए और डी प्राप्त है, इसलिए A eleven minus sixty two plus eleven minus one into three, जिसे हल करने पर हमें माइनस थर्टी टू मिलेगा। अतः वांछित ग्यारहवां पद माइनस थर्टी टू है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।